तरंग को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। तरंग का मतलब पानी की लहर भी हो सकता है। इसके अलावा जो विद्युत तरंगें होती हैं या प्रकाश की तरंगें होती हैं तो उनको भी तरंग कहा जाता है और सभी को इंग्लिश में आप वेव कह सकते हैं, W A V E wave. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि बच्चों ने समुद्र तट पर समुद्र की तरंगों के साथ खेलने का आनंद लिया, तो आप कह सकते हैं the children enjoyed playing with the ocean waves at the beach. या अगर आप ये कहना चाहें कि समुद्र की तरंगें बढ़ रही थी जो बच्चों को बहुत आकर्षित कर रही थी, तो आप कह सकते हैं the waves were increasing in the sea which were attracting the children a lot. The waves were increasing in the sea which were attracting the children a lot.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।